हाय दोस्तों, ये compound interest का सातवां क्वेश्चन है। सातवें क्वेश्चन में दिया है प्रिंसिपल हमारा अट्ठारह हज़ार रुपये है, रेट है sixteen two by three, time है one year seventy three days और compound interest हमें निकालना है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं टाइम दो साल, तीन साल, चार साल ऐसे करके नहीं दिया है। तो यहाँ पर हम अपने मेथड को कैसे अप्लाई करेंगे जब यहाँ पर हमें सेवेंटी थ्री डेज दे दिया है, तो हम क्या करेंगे। तो हम देखिए सिक्सटीन टू बाई थ्री का फ्रैक्शन वैल्यू लिखेंगे वन बाई सिक्स, और हम जानते हैं अगर दो साल टाइम यहाँ one year seventy three days अगर दिया गया है तो हम इसे दो साल मान के कर लेते हैं। तो हम अगर इसे दो साल मान करके करेंगे तो सिक्स का हम स्क्वायर कर देंगे, क्योंकि दो है इसीलिए सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो ये आया हमारा थर्टी सिक्स और ये हमें प्रिंसिपल मान लेना है। अब देखिए हमने इसे प्रिंसिपल मान लिया तो पहले साल इस पर इंटरेस्ट जो लगेगा वन बाई सिक्स की रेट से लगेगा, तो ये हमारा आया सिक्स। और दूसरे साल ये रेट है हमारा, इस फ्रैक्शन वैल्यू में हमने इसे चेंज किया है तो ये हमारा one by six second year भी इंटरेस्ट लगेगा। अब देखिए हमने दो साल ले लिया है क्योंकि one year seventy three days दिया है तो हम एक ईयर से ज़्यादा है तो दो साल ले लेंगे। अब देखिए यहाँ पर भी सिक्स आया, दूसरे साल भी इंटरेस्ट इसने वन बाई सिक्स से दिया। अब पहले साल का जो इंटरेस्ट था उस पर भी वन बाई सिक्स की रेट से हमें इंटरेस्ट मिलेगा, तो इसे हमें मिला वन, इससे इंटरेस्ट से हमें इंटरेस्ट मिला वन। तो ये हमारा पहले साल का था इंटरेस्ट और ये हमारा दूसरे साल का इंटरेस्ट है इतना, दूसरे साल का ये हमारा इंटरेस्ट है। तो ये दूसरे साल का हम देख रहे हैं सात यूनिट हमें इंटरेस्ट मिला है तीन सौ पैंसठ दिन में, लेकिन हमें सेवेंटी थ्री डेज का निकालना है तो यहाँ सेवेंटी थ्री होना चाहिए, लेकिन यहाँ तीन सौ पैंसठ है तो सात बाई तीन सौ पैंसठ एक यूनिट का हुआ सात बाई तीन सौ पैंसठ और सेवेंटी थ्री यूनिट का हुआ सेवेंटी थ्री इंटू सात बाई तीन सौ पैंसठ। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा आएगा सेवन बाई फाइव, या फिर हम इसे लिख सकते हैं वन पॉइंट फोर। अब देखिए वन पॉइंट फोर हमारा आया, वन पॉइंट फोर हमारा आया दूसरे साल का इंटरेस्ट, जो कि हम सात लिया था लेकिन सात नहीं है, ये हमारा वन पॉइंट फोर है। क्यों वन पॉइंट फोर है? क्योंकि ये तीन सौ पैंसठ दिन का इंटरेस्ट नहीं है, ये बस तिहत्तर दिन का इंटरेस्ट है। तो हमारा टोटल इंटरेस्ट हो गया compound interest जो कि टोटल है six plus one point four, ये हो गया सेवन पॉइंट फोर।
अब देखिए छत्तीस यूनिट हमारा प्रिंसिपल है। अब देखिए क्वेश्चन में दिया क्या गया है उससे हम एक यूनिट का निकालेंगे। तो प्रिंसिपल हमें दिया गया है अट्ठारह हज़ार और प्रिंसिपल हमारा है छत्तीस, तो हमारा छत्तीस इक्वल टू अट्ठारह हज़ार, तो एक यूनिट का हमें आया पाँच सौ, एक यूनिट का पाँच सौ आया। अब देखिए एक यूनिट का पाँच सौ, तो अब हमें निकालना है compound interest. तो compound interest हमारा आ रहा है ये सेवन पॉइंट फोर, तो सेवन पॉइंट फोर और एक यूनिट का है पाँच सौ। जब हम इसे सॉल्व करेंगे compound interest तो हमें हमारा डिज़ायर्ड आंसर जो है वो मिल जाएगा। तो इस क्वेश्चन में करना क्या है, दो साल का अगर आपको दिया हो तो आप मान लीजिए तिहत्तर दिन का मतलब दिया है तो आप इसे दो साल मान लीजिए। तो पहले साल वन बाई सिक्स की रेट से हमें जब इंटरेस्ट मिलेगा तो वो छः मिलेगा और दूसरे साल भी छत्तीस पर ही इंटरेस्ट मिलेगा, वन बाई सिक्स मिलेगा, वन बाई सिक्स का छः मिलेगा। फिर इन पहले साल के इंटरेस्ट पर दूसरे साल के रेट से मल्टीप्लाई करना है क्योंकि ये दूसरे साल का इंटरेस्ट है, तो सिक्स वन बाई सिक्स करेंगे तो वन हो जाएगा। अब देखिए टोटल compound interest, ये वाला इंटरेस्ट दूसरे साल का compound interest सात है, जबकि ये तीन सौ पैंसठ दिन का है, तो तिहत्तर दिन का हम निकाल लेंगे जो कि वन पॉइंट फोर है। तो टोटल compound interest हम ऐड करेंगे तो आएगा सेवन पॉइंट फोर, और फिर सेवन पॉइंट फोर से हम, हमें फिर छत्तीस की हेल्प से हम एक यूनिट का निकाल लेंगे। छत्तीस की हेल्प से एक यूनिट का पाँच सौ, तो सेवन पॉइंट फोर यूनिट कितना होगा, तो सेवन पॉइंट फोर को हम पाँच सौ से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें compound interest मिल जाएगा।